Hello friends, I am Ansh, your gardener friend. आज आपसे सिंगोनियम की समर केयर के बारे में बात करूंगा। इसे हम arrowhead plant भी बोलते हैं क्योंकि इसकी जो लीव्स की जो टिप रहती है वो बिल्कुल एरो की डिज़ाइन की जैसी होती है, इसीलिए इसे हम arrowhead plant भी बोल सकते हैं। इस प्लांट की काफ़ी सारी वेराइटीज़ आती हैं, काफ़ी सारे डिफरेंट शेड्स और कलर्स में आता है और कुछ कुछ की लीव्स का शेप भी अलग रहता है। अब मेरे इस प्लांट का आप देख सकते हैं, इसमें वेरीगेटेड प्लांट है। इसका एक कलर आता है बिल्कुल पूरा प्योर ग्रीन कलर का भी होता है। मेरे इसमें थोड़ा वेरिएशन ही येलोइश कलर से मिक्स लगता है मुझे। तो आज हम बात करते हैं कि इसकी हम समर में कैसे देखभाल करें ताकि हमारा प्लांट और अच्छा बुशी हो और हमारा प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी लगे। अभी आप देख सकते हैं मेरे प्लांट के कुछ लीव्स अनहेल्दी आपको दिख रही होंगी। मुझे लगता है शायद मैंने इसे थोड़ी ज़्यादा धूप में रख दिया था, इसलिए इसके थोड़े वेरिएशन नहीं आ रहे हैं अच्छे से, वरना इस ये जो ऐसे ये हेल्दी लीव है बिल्कुल पूरी तरह से। अब ये देख सकते हैं कुछ पीछे की लीव्स इनमें ये इतनी हेल्दी नहीं दिख रही हैं। जैसे ये तो बिल्कुल इसे तो मैं हटा ही दूंगा। जो लीव्स आपको इसकी हेल्दी नहीं दिखे आप उन्हें हटा भी सकते हैं। वैसे तो आप इसे मॉस्टिक में लगाएं तो और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। मॉस्टिक अगर हम इसे लगाते हैं तो फिर ये प्लांट अच्छा ऊपर तक जाता है। लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका प्लांट बुशी हो जाए, नीचे से फैलता जाए, तो आप एक काम करिए, जैसे जो इसकी ब्रांचेस बड़ी होती जाएँ, जैसे अभी तो मेरे इस प्लांट की ब्रांचेस इतनी बड़ी नहीं है तो मैं कट नहीं करूँगा। जैसे कि यहाँ से अगर कोई और ब्रांच इतनी बड़ी इतनी बड़ी अगर आपकी कोई ब्रांच हो जाए तो आप उसको टिप से कट करते जाइए, तो फिर वहाँ से और दो नई ब्रांचेस निकलेंगी और फिर आपका प्लांट और बुशी होता जाएगा। लेकिन अभी इस प्लांट के साथ मैं ये काम नहीं करूँगा क्योंकि मुझे इसे मॉस्टिक पे चढ़ाना है। मुझे प्लांट थोड़ा लंबाई पे चाहिए, मुझे लंबा प्लांट ज़्यादा पसंद है। ये आप बड़ी कटिंग से भी बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है। इसके आप कहीं से भी अगर जाएँ तो आप एक कटिंग को ले आइए, उसकी तीन नोड वाली कटिंग होनी चाहिए। जब भी आप कोई कटिंग लें, नोड वो होती है जहाँ से लीव निकलती है, उस नोड के ऊपर की ऊपर से बिल्कुल 45 डिग्री के एंगल पे कटी हुई कटिंग लेना चाहिए और कम से कम तीन नोड्स होनी चाहिए उस कटिंग में। वो कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो होती है। वरना जैसे अगर आपका गमला बहुत ज़्यादा भर गया हो, काफ़ी रूट बाउंड हो गया है, तो आप उस गमले को भी, गमले को भी बाहर निकाल दीजिए। उस गमले से अपने प्लांट को बाहर निकाल के उसे चार पाँच चार हिस्सों में डिवाइड करके अलग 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 प्लांट्स को आप अलग अलग पॉट्स में भी लगा सकते हैं। ये भी इसके लिए बहुत अच्छा रहता है। आप इसका ऐसे भी प्रोपोगेशन कर सकते हो। वैसे तो ये छोटे से गमले में भी काफ़ी अच्छा बड़ा हो जाता है, लेकिन अभी तो मैंने इसे थोड़े बड़े गमले में लगा रखा है, दस इंच के गमले में लगा रखा है। अब बात करते हैं इसके पॉटिंग मिक्स के बारे में। इसे मॉइस्चर तो बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन इसकी मिट्टी बहुत ज़्यादा सौगी भी नहीं होनी चाहिए, काफ़ी ज़्यादा मतलब पानी रोकना नहीं चाहिए, वरना इसमें रूट रॉटिंग का भी प्रॉब्लम होता है। वैसे तो इसका रूट सिस्टम काफ़ी अच्छा होता है और इसकी अगर हमें रिपोर्टिंग करनी हो तो हम इसकी रिपोर्टिंग हर दो साल में कर सकते हैं। थोड़ा रूट बाउंड कंडीशन में रहना है प्लांट पसंद करता है। अब जैसे मैंने इसे फरवरी के समय अच्छे से खाद दे दी थी, मैंने इसे वर्मी कंपोस्ट दी थी, जैसा मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी बताया होगा कि मैं हर फरवरी और सितंबर के मंथ में अपने सभी प्लांट्स को अच्छे से खाद देता हूँ, क्योंकि जो खाद मैं फरवरी में देता हूँ वो सितंबर तक खाद आ, काम करती है और हमारे प्लांट को खाना मिलता रहता है। लेकिन अभी जैसे समर आ गया है और इसकी इसका ग्रोइंग सीज़न आ गया है, तो आप इसे अब हर हफ्ते एक चम्मच डीएपी और एक चम्मच एनपीके को एक लीटर पानी में डिसॉल्व करके उसका पानी आप इसे दीजिए, इसमें हर दस दिन में दीजिए। जैसे डीएपी थोड़ी सख्त रहती है तो आप उसे एक काम कर सकते हैं, थोड़ा मिक्सी में पीस लीजिए, थोड़ा डिसॉल्व होने में ऐसे प्रॉब्लम होती है तो आप उसे अच्छे से पीस लीजिए, मिक्सी में आप अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, फिर आप उसे डिसॉल्व कर दीजिए और उसके मिक्सचर को रात भर के लिए छोड़ दीजिए। फिर आप अपने गमले में जितना आपको देना चाहिए, अपने गमले के अंदाज़न के हिसाब से आप दे लीजिए कितना पानी उसे देना चाहिए। वैसे मैं आपको बताऊं, जैसे मैं इसमें एक लीटर दे रहा हूँ, अभी एक लीटर से थोड़ा कम दे रहा हूँ मैं इसमें वो सॉल्यूशन डीएपी और एनपीके का जो मैंने आपको बताया। लेकिन आप अपने प्लांट के थोड़ा अगर कम भी दें वो तो ज़्यादा चलेगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि कभी हमारे प्लांट को डीएपी एनपीके बहुत ज़्यादा मिल जाए तो हो सकता है हमारा प्लांट मर भी जाए। अगर हमारे प्लांट को थोड़ा कम खाना मिलता है वो चलेगा, लेकिन अगर ज़्यादा हम फर्टिलाइज़र देते हो कभी वो ओवर फर्टिलाइजिंग कारण मर जाए तो वो गलत रहेगा। तो थोड़ा आप ये काम ध्यान से करा करिए। अब मैं इसकी पॉटिंग मिक्स के बारे में बात करता हूँ। इसका पॉटिंग मिक्स अच्छा वेल ड्रेन्ड होना चाहिए और जो हम गमले में ठिकड़ी लगाते हैं वो बिल्कुल अच्छे से सेट होनी चाहिए। इसका ड्रेनेज होल बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, पानी इसमें रुकना नहीं चाहिए। इसके पॉटिंग मिक्स में एक हिस्सा सैंड, एक हिस्सा खाद और एक हिस्सा गार्डन सॉइल आप ले सकते हैं। खाद में इसके लिए वर्मी कंपोस्ट सबसे अच्छी रहती है, नाइट्रोजन रिच खाद इसको बहुत ज़्यादा पसंद है। जैसे मैंने आपको बताया, आप ऐसे हर दस दिन में आप इसे एनपीके डीएपी का सॉल्यूशन भी दे सकते हैं। लेकिन अब जैसे इसका ग्रोइंग सीजन आ गया है और इसकी पत्तियों में अगर आपको अच्छे अच्छे वेरिएशन चाहिए तो आप इसे अब हर दो दिन छोड़ के एनपीके, जैसे मैंने आपको अपनी मनी प्लांट वाली वीडियो में भी बताया था कि एक लीटर पानी में दो चुटकी एनपीके को आप डिजोल्व करें और उसमें इस, फिर उसे पत्तियों पर अच्छे से स्प्रे कर दें। तो आपको सेम इसमें भी वैसा ही करना है। जैसे आपने मंडे को दिया, आपने एनपीके का सॉल्यूशन इसे स्प्रे करा आपने पूरे प्लांट पर, अब आपको ट्यूसडे और वेडनेसडे छोड़ देना है और फिर थर्सडे को आपको एनपीके का सॉल्यूशन इसे स्प्रे करना है। इस प्लांट को काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर पसंद है, इसकी पत्तियां गीली रहे तो ज़्यादा अच्छा रहता है, मॉइस्चर लविंग प्लांट माना जाता है इसे। इसे वैसे पानी में भी ग्रो करा जाता है। अब मैंने आपसे इसकी मिट्टी के बारे में भी बात कर ली और इसे फर्टिलाइज़र क्या देना चाहिए हमें उसके बारे में भी बात कर ली और किसका कैसे इसका प्रपोगेशन होता है उसके बारे में भी बात कर ली। अब बात करते हैं कि इसे सनलाइट की कितनी रिक्वायरमेंट रहती है। ये प्लांट वैसे शेड लविंग प्लांट है, इंडोर्स में भी बहुत अच्छा चलता है ये प्लांट। तो आप इसे थोड़ा ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे इसे सिर्फ सुबह की धूप मिल जाए और अगर शाम की जाती हुई धूप भी मिल जाती तो वो भी इस प्लांट के लिए अच्छी रहती। बिल्कुल तेज़ धूप में आप इसे ना रखें वरना इस प्लांट पे आपके ब्राउन स्पॉट्स होने लग जाएंगे। और अगर आप इसमें ओवर वाटरिंग कर देते तो आपके पत्तियों का वेरिएशन थोड़ा आप देख सकते हैं, थोड़ी पत्तियां पीली पीली पड़ने लगती है और थोड़े ब्राउन स्पॉट्स आने लगते हैं। जैसा इसमें भी आने लग गए हैं, थोड़ा ब्राउन स्पॉट्स आ रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है शायद मैंने कुछ इसकी केयर टिप केयर में मैंने इसकी ध्यान नहीं दिया, तो अब मैं इसकी केयर अच्छे से करूँगा। ये प्लांट मैंने लास्ट ईयर ही लगाया था। इस प्लांट को मैंने अभी काफ़ी मैंने डिवाइड भी कर दिया था, रूट बाउंड हो गया था तो इसको भी मैंने अलग कर लिया था। मेरे पास और भी प्लांट्स रखे हैं। एक्चुअली अभी लॉकडाउन चल रहा है तो मैं मॉस्टिक भी नहीं लेके आ पा रहा हूँ, तो मॉस्टिक जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होता है तो फिर मैं इसके लिए मॉस्टिक लाऊंगा। मुझे इसको थोड़ा लंबा करना है, मुझे बुशी तो चाहिए, लेकिन एक प्लांट मेरे पास रखा हुआ जो अच्छा बुशी है, मुझे इस प्लांट को मॉस्टिक पे चढ़ाना है, क्योंकि मैंने बहुत जगह देखा है मॉस्टिक पे भी ये प्लांट काफ़ी सुंदर लगता है। अगर आप लोगों के घर पे भी मॉस्टिक पे लगा हुआ हो तो फिर आप इसे हमेशा जब भी एनपीके का आप इसको सॉल्यूशन आप इसकी पत्तियों पे स्प्रे करें तो आप इसकी मॉस्टिक पे भी उस सॉल्यूशन को अच्छे से स्प्रे कर दें, क्योंकि इसकी रूट्स जो रहती हैं, नोट से जो इसकी रूट्स निकलती हैं वो मॉस्टिक के अंदर घुसी हुई रहती हैं। तो अगर हम इसको अगर मॉस्टिक पे हम अच्छे से एनपीके को स्प्रे करते हैं तो उसकी रूट्स वहाँ से भी खाना लेती है और मॉइस्चर को ट्रैप करती है, तो आपके सिंगोनियम के वेरिएशन काफ़ी अच्छे आते हैं।
फ्रेंड्स, आपसे एक बात और कहना चाहूँगा, जैसे मैंने आपको मनी प्लांट में भी बताया था कि यहाँ से एक, यहाँ से ब्रांच जो जा रही थी बिल्कुल ऊपर तक चले गई थी और फिर यहाँ पे पत्तियों का एक वर्ल्ड सा आ गया था और जो बीच में ब्रांच थी उस पर कोई भी लीफ नहीं थे। अगर आपके सिंगोनियम प्लांट में भी ऐसा ही होता है, मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूँ, अगर आपके सिंगोनियम प्लांट में भी कोई ब्रांच बिल्कुल मॉस्टिक पे ऊपर जा ऊपर तक चले गई हो और ऊपर पत्तियों का अच्छा वर्ल्ड सा आ गया हो और फिर जो बीच में ब्रांच है जो आपके ऊपर जा रही मॉस्टिक के उस पर कोई पत्तियाँ नहीं है, तो उस ब्रांच को आप हटा दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वो ब्रांच अननेसेसरी फूट लेती रहेगी और ये जो ऊपर की जो पत्तियाँ भी रहती हैं वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं रहती दिखने में, काफ़ी हेल्दी लीव्स नहीं रहती हैं। तो आप एक काम करें, जैसे मैंने अपने मनी प्लांट में भी यहाँ से मैंने कट कर दी थी उस ब्रांच को, तो आपके अगर सिंगोनियम प्लांट भी आपने मॉस्टिक पर चढ़ा रखा है तो आप उसकी भी ऐसे अगर ब्रांच ऐसी ऊपर जा रही हो, खाली ब्रांच जा रही हो और ऊपर से पत्तियों का गुच्छा हो, तो आप उसको भी कट कर दीजिए, वो आपके प्लांट के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा और आप उसे भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं।
अब जैसे गर्मियों का समय चल रहा है तो अभी तो हमें इसे रोज़ पानी देना है, क्योंकि गर्मियों के टाइम पे मिट्टी जल्दी सूख जाती है। कम से कम ऊपर की लेयर तो आपकी सूखी होनी चाहिए प्लांट में, मिट्टी एक लेयर सूखी होनी चाहिए तभी आप इसे पानी दें। और मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा कि आप हमेशा कोई भी प्लांट लगाएं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी के गमलों को ही प्रेफर करें, क्योंकि आपने देखा होगा हम मटके भी यूज़ करते हैं जो मिट्टी के बने हुए रहते हैं, उसमें भी एयर पास होती रहती है, पोर्स रहते हैं तो उसके अंदर एयर जाती है तो हमारा पानी ठंडा हो जाता है जो मटके में रखा होता है। सेम इसमें भी ऐसा ही रहता है, इस मिट्टी के गमले में भी पोर्स रहते हैं, तो उससे इन जैसे आपको पता ही होगा हमारे प्लांट्स की जड़ें भी सांसें लेती हैं, तो फिर आप इसमें मिट्टी के गमले को ही यूज़ करें। और कभी ज़्यादा पानी भी अगर हम ओवर वाटरिंग भी कर देते हैं मिट्टी के गमले में तो वो पानी इवेपोरेट हो जाता है मिट्टी के गमले में आसानी से। प्लास्टिक के गमले में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, उसमें पोर्स नहीं रहते तो अंदर हवा नहीं जाती है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी के गमलों को ही प्रेफर करें, प्लास्टिक के ना लगाएं तो ही ज़्यादा बेहतर होगा। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है मैंने आपको इन इस प्लांट की केयर के बारे में सब कुछ बता दिया। आपके पास भी अगर सिंगोनियम प्लांट हो तो आप उसकी भी केयर बिल्कुल ऐसे ही करें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर पूछें, मैं आपके कमेंट्स का हमेशा जवाब दूंगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay friends, bye.